ए की इनकम जो है वो बी से 40% ज्यादा है। अच्छा ठीक है, ए एंड बी कौन ज्यादा कमाता है? ए ज्यादा कमाता है 40%। तो अगर बी सौ रुपए कमाता होगा तो क्या ए एक सौ चालीस रुपए कमाएगा कि नहीं कमाएगा? अरे हाँ या ना भाई, कमाएगा कि नहीं कमाएगा? कमाएगा ना। कहता बी की इनकम ए से कितना कम है, तो भैया कितना कम है? आप कहोगे सर जी 40 कम है। किससे पूछा गया है? ए से। जिससे पूछा जाएगा, देखो यही सबसे बड़ी मिस्टेक वाली बात है, जिससे पूछा जाएगा उसको नीचे रख दोगे। किससे पूछा गया? ए से पूछा गया। किससे? ए से, फ्रॉम ए। किससे? Then A, from ए। जिससे पूछा जाएगा उसको नीचे रख दोगे, क्वेश्चन समाप्ति। तो भैया ए से पूछा गया, ए को रखो नीचे, इंटू करो 100, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। 20 दूनी 40 और 20 सत्ते कितना आंसर आ गया दो सौ बटे सात प्रतिशत is the right answer of this question. क्या सारे प्यारे भाई बहनों को समझ में आया कि नहीं आया? अरे आसान था कि नहीं आसान था भाई? और पाते हो गलत किसी का नहीं होना चाहिए, अदरवाइज मार बहुत ज्यादा खा जाओगे। हमने यहाँ पे 40 की जगह पे कर दिया 20। अब बताओ क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर? अब बताओ भैया जरा जल्दी से कमेंट बॉक्स में सब के सब, एवरीवन एंड एवरीबॉडी, जरा जल्दी से बता दो क्या होगा। 40 की जगह पे हमने 20 कर दिया, अब बताओ। बहुत अच्छा, बहुत शान मिनट आने लगे हैं, बस समझ लेते हैं क्वेश्चन कैसे हो पाएगा भाई। तो यहाँ पे 140, यहाँ पे 120 हो जाएगा बस। और कितने की कमी है? 20 की कमी है। किससे? ए से। ए वाले को रखोगे नीचे, इंटू कर दोगे 100, बात खत्म। 20 छक्का 120, इसको काटोगे पचास बट्टे तीन परसेंट, बोले तो सोलह दो बट्टे तीन। इधर राइट आंसर ऑफ this question. और पूरी की पूरी जनता का क्वेश्चन का आंसर तुरंत आ जा रहा है। बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त, बहुत जिंदाबाद। सिंपल है क्वेश्चन, आसान लगा सभी को, कर लोगे। चलो नेक्स्ट टॉपिक पे आ जाते हैं भाई, जरा देखते हैं अगला टॉपिक क्या कहता है आप सभी के सामने। थोड़ा सा लेवल बढ़ाया और आप सभी को तुरंत बात सभी समझ में आ गया। ए बी से 75% कम है, सी ए और बी के बीच के अंतर का 75% है, सी कितने प्रतिशत ए से अधिक है। लो कितना आसान क्वेश्चन, बच्चों वाला क्वेश्चन आ गया है ना। चलो जरा समझते हैं। ए बी से 75%, पहले तो उसको साइड में ले लेते हैं, देखते हैं क्या मामला है। यार 75% का मतलब क्या होता है? 75% का मतलब होता है एक बटे सौ। अरे हाँ या ना, तो मतलब ये कह सकता हूं 25 या 75 और 25 चौका सौ, बोले तो तीन बटे चार। कह सकता हूं कि नहीं कह सकता हूं? ये तो आपको मन में रटा होना चाहिए, लिखने की जरूरत ना पड़े दोबारा, ठीक है। तो भाई दूसरी बात को समझते हैं। अच्छा तीन बटे चार मतलब हो गया 75%, ठीक। अब आओ समझते हैं, ए बी से 75% कम है, जो ए है ना वो 75% कम है। कम होने का मतलब है अगर बी आपका जो है 4 होगा तो उससे 3 कम है, यानी ए जो होगा 1 होगा कि नहीं होगा। पहले तो यही वाला बताओ लाइन, पहला लाइन सिंपल लाइन सभी को समझ में आया कि नहीं समझ में आया?
पक्का है? क्या मैंने कहा? ए बी से पचहत्तर परसेंट कम है, यानी तीन बटे चार कम है। तो अगर बी आपका चार होगा तो ये तीन कम होगा, बोले तो एक होगा कि नहीं होगा? होगा कि नहीं होगा? अच्छा ठीक है, जरा अगली बात पे आते हैं, क्या होता है। सी जो है ना वो ए और बी के डिफरेंस का पचहत्तर परसेंट है, तो ए और बी का जो डिफरेंस है, जो अंतर है, वो तो तीन है, और सी इसका भी पचहत्तर परसेंट है, मतलब इसका भी तीन बटे चार है। तो मैं कह सकता हूं कि सी आपका नौ बटे चार होगा कि नहीं होगा। खत्म क्वेश्चन, कुछ नहीं करना है, खत्म हो गया भाई। यहां नीचे बटे चार दिख रहा है ना, तो थोड़ा सा आराम करने के लिए, थोड़ा सा मन को सांत्वना देने के लिए सभी में चार का मल्टीप्लाई कर दो। क्यों? ताकि ये नीचे वाला चार कट जाए। ये इससे कटा, अब कितना आ गया चार, चार चौका सोलह और नौ, ये रेशियो आपका बन गया। क्वेश्चन यही खत्म हो गया। क्या कहता है? सी कितने प्रतिशत ए से अधिक है? सी कितने प्रतिशत ए से अधिक है? कितना ज्यादा है? पांच ज्यादा है। किससे पूछा? ए से। ए वाले को नीचे रखोगे इंटू हंड्रेड, चार से काटोगे पच्चीस चौका सौ और पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, यानी सही आंसर आ जाएगा एक सौ पच्चीस परसेंट। क्या सारे भाई बहनों को समझ में आया कि नहीं आया भाई? यार देखो पचास, एक बार फिर से रिपीट करेंगे फाइनल। पचहत्तर परसेंट मतलब तीन बटे चार होता है। ए बी से पचहत्तर परसेंट कम है, यानी अगर बी चार होगा तो एक उससे तीन कम, यानी ए एक होगा। और सी इन दोनों का डिफरेंस से पचहत्तर परसेंट है, वो भी मैंने कर दिया, सीधी सी बात है, यानी सी नौ बटे चार हो गया। अब ये चार नीचे से हटाना तो सभी में चार चार का मल्टीप्लाई कर दिया तो चार सोलह नौ का रेशियो बन गया। कहता है ए जो है वो सी से कितना कम है, तो भैया देखो देखो देखो, सी पूछा था कितना ज्यादा है, किससे? ए से, फ्रॉम ए then ए, तो ए वाला नीचे रख लोगे, क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जरा अगली बात पे समझते हैं क्या कहता है अगला क्वेश्चन। अब ये तो बहुत पसंदीदा क्वेश्चन है भाई रेलवे का, है ना, गलती मत करना, ध्यान से करना और बताना क्या होगा सही आंसर। बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त, बहुत जिंदाबाद। आप करना शुरू कर दो, क्या पीछे से सॉल्व करना, जैसे मैं समझाता हूं ध्यान से समझना इस क्वेश्चन में क्या कहता है। हमारे पास ए, हमारे पास बी, या फिर मैं आपको और आसान तरीका बताता हूं, ये भी छोड़ो यार, बहुत आसान तरीका। बताओ पच्चीस परसेंट मतलब क्या एक बटे चार होता है? अरे हाँ या ना। चालीस परसेंट मतलब क्या दो बटे पांच होता है? अब जिनको नहीं समझ में सर जी दो बटे पांच कैसा हो गया दादा, तो चालीस परसेंट मतलब होता है, percentage का मतलब होता है एक बटे सौ, बीस दूना चालीस और बीस पंचे सौ। अब हो गया कि नहीं हो गया दो बटे पांच? अरे हुआ कि नहीं हुआ? बहुत अच्छा भैया। तीस परसेंट मतलब क्या होता है? तीस परसेंट मतलब क्या होता है? तीस बटे सौ यानी तीन बटे दस। अरे होता है कि नहीं होता है? अब क्वेश्चन खत्म हो गया, और कुछ करना नहीं है, बस बात खत्म। ए और बी के बारे में बात कर रहा है, क्या ए बी से अधिक है 25%, ए ज्यादा है 25%, किससे? बी से, यानी बी अगर चार होगा तो ए 25% ज्यादा है, यानी ए एक ज्यादा है, तो क्या पांच हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? बहुत जबरदस्त भैया। अब आते हैं बी और सी के बारे में बात करते हैं, देखते हैं क्या कहता है।
बी सी से 40 परसेंट कम है, बी कम है सी से 40 परसेंट, यानी अगर आपका सी पांच होगा तो वो 40 परसेंट कम है, यानी दो कम है, यानी कि वो कितना होगा, तीन होगा। अरे आया कि नहीं आया? बहुत तगड़ा यार। अब आते हैं सी और डी के बारे में बात कर लेते हैं। सी ज्यादा है थर्टी परसेंट, यानी अगर डी दस होगा तो सी दस तीन ज्यादा होगा तो सी कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। खत्म हो गया क्वेश्चन, बस यही, और क्या इसमें कुछ और थोड़ी आपको करना है, क्वेश्चन खत्म हो गया। अब उसने क्या कहा ये बताओ कि डी जो है ए से कितना कम है। अब भैया आपको एक चीज शायद अभी आप लोगों ने नहीं पढ़ी होगी क्योंकि मैंने अभी रेशियो नहीं पढ़ाया है, जब रेशियो पढ़ लोगे तो आपको सिंपल सा वो चीज़ भी समझ में आ जाएगा क्या हम कैसे यहाँ पे रेशियोज को बराबर करते हैं। जैसे हमारे पास ए, हमारे पास बी, हमारे पास सी और हमारे पास डी लिखा हुआ है और इनके एक प्रॉपर रेशियो दे रखे हैं। कैसे, ये पाँच और चार दे रखा है, ठीक, ये दो स्पेस खाली है। बी और सी तीन और पाँच दे रखा है, फिर ये दो स्पेस खाली हो जाएंगे। फिर सी और डी तेरह और दस दे रखा है, फिर ये दो स्पेस खाली हो जाएंगे। ठीक, हम रेशियो को कैसे बराबर करते हैं, जो स्पेस खाली है ना उसमें वही संख्या भर देते हैं। जैसे चार है, इसके बगल में चार है, चार भर दो, इसके बगल में पांच खाली है, भर दो, इसके बगल में तीन लिखा है, भर दो, ये तेरह है, भर दो, ये तेरह है, भर दो। लेकिन आपको सबका मल्टीप्लाई नहीं करना। ये मत सोचो कि सबका मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर कैसे हो पाएगा। हमें सिर्फ ए और डी से मतलब है तो उन्हीं से मतलब रखो बस, और किसी से नहीं। ए कितना है जरा देखो, तो भैया पाँच तिया पंद्रह और पंद्रह गुणे तेरह, ए कितना है पंद्रह गुणे तेरह। कोई संख्या कट भी नहीं रही है ना, बोलो भाई क्या कोई संख्या यहाँ पे कट हो रही है? देख लो एक बार सबके सब जरा ध्यान से, अगर कट रही हो तो भाई जरा जल्दी से बताना कि हाँ संख्या सर जी ये संख्या कट रही है। नहीं, चलो एक सौ पंचानवे हो गया पंद्रह गुणे तेरह, पाँच चौका बीस, बीस ढाई में दो सौ, ये दो सौ हो गया। उसने क्या पूछा कि ए कितना कम है, तो कितना कम है भाई, पाँच कम है, किससे, डी से, कितना है दो सौ है, इंटू हंड्रेड, सौ दूनी दो सौ, दो से काटा ढाई, आंसर आ गया ढाई परसेंट। क्या सभी को समझ में आया कि नहीं आया? बस क्वेश्चन खत्म हो गया। छोटे से हो तो आपको देखो प्रॉब्लम ये आ रही है ना, मैं बताता हूं क्या प्रॉब्लम आ रही है कि सर जी अगर कहता है ए जो है वो थर्टी परसेंट कम है किससे, बी से, तो आप ये कैसे बता देते हो कि वो दस और तेरह होगा? ये प्रॉब्लम आ रही कि नहीं आ रही है? देखो भाई थर्टी परसेंट कम होने का मतलब है तीन बटे दस कम है किससे, इससे। तो हम ऐसे लिखते हैं, कम है ना तो ऐसे लिखेंगे। तो कौन कम है, ए कम है, यानी अगर बी पूरा का पूरा दस होगा तो ए सात ही होगा। ये ऐसे करते हैं, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? इसी वजह से आपको ये दिक्कत हो रही थी और I think अब ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। कुछ खास नहीं करना है, 25% कम है, आपने ये रेशियो बना दिया, फिर बी और सी में ये रेशियो बना दिया, सी और डी में ये रेशियो बना दिया, और सभी में प्रॉपर एक रेशियो कंप्लीट सॉल्व करके तुरंत आंसर आपने निकाल दिया। अरे हाँ या ना, पक्का है तो लाइक बनता है कि नहीं बनता, पहले तो यही बता दो। अरे बनता है कि नहीं बनता लाइक?